हेलो स्टूडेंट, वापस से आपके लिए लेके आया हूँ एक बहुत ही खूबसूरत सी पोएट्री जिसके बारे में सबसे पहले आपको क्वेश्चन करना शुरू करूंगा। एंड वो है कि आज भी हमें जब भी अंधकार से या कोई जगह पर जाने से डर लगता है, भय लगता है, तो हमारे मुंह से फट से आवाज आती है, हे माँ, हे पिताजी, और उससे भी ज्यादा जरूरी है वो है दादाजी, जय हनुमान ज्ञान गुण सागर, यानी हनुमान दादा। हनुमान चालीसा की रचना करने वाले यानी कि हनुमान चालीसा के रचयिता अगर कोई है तो ऐसा कहा जाता है वो है हमारे तुलसीदास जी। तो आज की हम बात करने वाले हैं poem no 17 tulsi ke pad। ये है स्टैंडर्ड 9 एंड है विषय हिंदी। उसके अंदर की ये पोएट्री आज आपके साथ ला रहा हूं। इसमें है क्वेश्चन आंसर एंड साथ में इस पोएम को समझने की तैयारी। तो देखते हैं, सबसे पहले क्वेश्चन से शुरुआत करते हैं एंड ये आंसर भी है यहाँ पर, और ये आंसर के बाद हम इसके पद्य को समझेंगे। तुलसीदास जी ने प्रभु के चरणों को छोड़कर कहीं और क्यों नहीं जाना चाहते हैं? तो तुलसीदास जी के अनुसार भगवान श्री राम यानी प्रभु श्री राम पतित पावन है, यानी पापों को धोने वाले ईश्वर प्रभु है। वे दिन दुखी जनों के प्रेमी हैं। उन्होंने हट करके अनेक दुष्टों का उद्धार किया है। उन्होंने पक्षी, मृग यानी हिरन, व्याघ्र, पाषाण, वृक्ष, यवनों का भी उद्धार भी उन्हीं भगवान श्री राम ने किया है। इसके अलावा देवता, मुनि, मनुष्य आदि माया के वशीभूत भी है और इन्हें संबंध जोड़ने का अर्थ नहीं होता है। श्री राम जी जिसकी दया, सामर्थ्य और किसी में भी नहीं है, और इसलिए, इसलिए हमारे संत श्री तुलसीदास जी कहते हैं कि मुझे मेरे प्रभु के चरणों को छोड़कर और कहीं नहीं जाना है। तो ये है हमारे तुलसीदास की वाक्य रचना। कहते हैं, जाऊं कहां तजी चरण तुम्हारे, जाऊं कहां तजी चरण तुम्हारे, काको नाम पतित पावन जग, के ही अति दिन पियारे, कोने देव बराई, विद रहित हठी हठी अधम उधारे, खग मृग व्याध पाषाण विपट जड़, जवन कवन सुर तारे, देव दनुज मुनि नाग मनुष्य, सब माया विवश विचारे, तिनके हाथ दास तुलसी प्रभु, कहाँ अपनपो हारे। इस तरह से यहाँ पर ये जो पोएट्री है यानी कि पद्य नंबर 1 है, जिसके अंदर भगवान श्री के परम भक्त श्री राम जी के परम भक्त तुलसीदास जी ने कहा है कि हे श्री राम जी, आपके अंदर वो सामर्थ्य है, ताकत है कि आप इन सब को जीत सकते हो। आपकी टेक्स्ट बुक के अंदर इसके बारे में बहुत ही अच्छी तरह से विशेष समझ या ज्ञान देते हुए कहा है कि इसमें जो अलग-अलग शब्द की रचना की है, जैसे कि खग, खग जो है उसको हम कहते हैं पक्षी, है ना। जटायु रामायण का एक प्रसिद्ध गिद्ध है।
वो सूर्य के सारथी और अरुण के पुत्र थे। सीता हरण के समय उन्होंने रावण से भी युद्ध किया था और वो घायल भी हुए थे। राम का सीता हरण का समाचार देने के बाद उन्होंने अपने प्राण को त्यागे थे। ऐसे थे भगवान श्री राम जिसने पक्षी का प्यार प्राप्त हुआ था या पक्षी भी उसके चरणों में हमेशा रहते थे। दूसरे हैं मृग यानी कि हिरन। मारीच एक राक्षस जो ताड़का राक्षसी का पुत्र था तथा रावण का अनुचर था। वह सुवर्ण मृग यानी कि सोने के हिरण के रूप में राम भगवान के सामने या सीता माता के सामने आए थे। सीता माता ने जिद की कि वो सुनहरा मृग यानी कि हिरण मुझे चाहिए और फिर राम ने उसको मारा था, उसका उद्धार किया था। तीसरे हैं व्याध। वाल्मीकि जी जो कि पहले एक हिंसक वृत्त करने वाले एक डाकू, एक वालिया लुटारा के नाम से प्रसिद्ध थे। इसका जीवन यापन था लूटना, परंतु बाद में सनादिकाली ऋषियों के उपदेश से उसने जीव हिंसा को छोड़ा और तपस्या ने अपने जीवन के अंदर वो महान वाल्मीकि ऋषि ने रामायण की रचना की और अवधि भाषा में वही रामायण को हमें दिया है तुलसीदास जी ने। उन्होंने रामायण की रचना करने वाले व्याघ्र का यानी कि शिकारी का भी उद्धार करने वाले राम भगवान थे। फिर है पशान। पशान का मतलब है पत्थर। अहल्या जी जो कि महर्षि गौतम ऋषि की पत्नी थी, शाप के कारण से पत्थर बन चुकी थी। राम भगवान के चरण के स्पर्श होने से वो पत्थर में से वापस से मनुष्य रूप में आए थे। इस तरह से भगवान श्री राम ने पषाण यानी कि पत्थर का भी उद्धार किया। उसके बाद है बिटप, इसको कहते हैं वृक्ष। यमलार्जुन कुबेर के पुत्र नल कुबेर और मणिग्रीव नारद के शापवश गोकुल में दो अर्जुन वृक्षों के रूप में उत्पन्न हुए थे। किसी अपराध पर जब यशोदा जी ने कृष्ण को उन दोनों पेड़ों के साथ बांधा तो भगवान श्री राम ने उसको गिरा दिया और इस तरह से उन दोनों पेड़ों का यानी कि बी ट प वृक्षों का भी उद्धार करने वाले भगवान श्री राम यानी विष्णु है। और उसके बाद है जवन यानी कि होता है यवन। कहा जाता है कि एक मुस्लिम मुसलमान ने सुकर के आघात से मरकर हराम शब्द का उल्लेख किया। जब राम ने हर राम में से अपना हे राम ऐसा शब्द का उच्चारण करने से भी उस मुस्लिम जाति के सुकर को भी उद्धार किया, मुक्ति दी। इस तरह से खग, मृग, व्याध, पषाण, विपट और जवन का नाम का यहाँ पर खास उल्लेख किया है। अब बात करेंगे प्रश्न नंबर दो। तुलसीदास ने अपने और भगवान के बीच में कौन कौन से संबंध जोड़े हैं एंड क्यों? तुलसीदास किसी भी रूप में भगवान से जुड़े रहना चाहते हैं, इसलिए वो कहते हैं कि हे भगवान श्री राम, आप दयालु हो और अगर आप दयालु हो तो इस दुनिया का सबसे बड़ा दिन अर्थात दया के पात्र मैं हूं, तो मेरे साथ आपका पहला रिलेशन होना चाहिए, संबंध होना चाहिए। हे ईश्वर, आप प्रभु, आप दानी हो, तो इस दुनिया का सबसे बड़ा भिखारी मैं हूं, तो पहले आप मुझे भीख दीजिए, यानी मेरे साथ संबंध बनाइए।
हे प्रभु, आप पापों को नाश करने वाले हो तो मैं सबसे बड़ा पापी हूं, पहले मेरा पाप दूर करिए। हे प्रभु, आप अनाथों के नाथ हो और मैं इस दुनिया का सबसे बड़ा अनाथ हूं, पहले मेरे नाथ बनिए। हे प्रभु, आप दुख को दूर करने वाले हो तो मैं इस दुनिया का सबसे बड़ा दुखी हूं, पहले मेरा दुख दूर करिए। हे ईश्वर, आप ब्रह्म हो तो मैं छोटा सा जीव हूं। हे ईश्वर, आप स्वामी हो तो मैं आपका सेवक हूं। भगवान, आप चाहो तो मेरे साथ माता पिता गुरु सखा यानी कि मित्र सब कुछ, कोई भी प्रकार का रिलेशन आप मेरे साथ जोड़िए, पर मुझको मुझको अपने आप से अलग मत कीजिए। इस तरह से तुलसीदास जी अपने प्रिय ईश्वर भगवान राम जी को कहते हैं। यहाँ पर उसके बारे में बताया गया है क्या कि तू दयालु तो मैं दिन हाँ, तू दानी को मैं भिखारी, हो प्रसिद्ध पात की तू पाप पुंजहारी। मैं पात की यानी पापी हूं तो तू पापों को दूर करने वाला है ईश्वर राम आप हो। आप मेरे नाथ हो क्योंकि मैं नाथ हूं, मेरे साथ नाथ इस दुनिया में कोई नहीं है। आप आरत हो यानी कि दुख को दूर करने वाले हो तो मैं आरत मतलब मैं दुखी हूं तो आप आरत को हर करने वाले हो, नाश करने वाले हो। आप ब्रह्म हो तो मैं जीव हूं, आप ठाकुर हो तो मैं आपका चेरो सेवक हूं। तात मात गुरु सखा, आप पिता माता गुरु या मित्र कोई भी रूप में आप मेरे साथ अपना रिलेशन संबंध रखिए। तू ही मोही नाते अनेक मानिए जो भावे, ज्यो तो तुलसी कृपालु चरण शरण पावे। इस तरह से हे मेरे भगवान श्री राम, आपकी कृपा मेरे पे बनाए रखिए और हमेशा मुझे अपने चरणों में रखिए। इस तरह से यहाँ पर क्वेश्चन आंसर भी आ गया एंड इस पद्य को भी हमने समझा। इसके बाद है तो ही मोही नाने अनेक मानिए जो भावे, इसका अर्थ बताइए। तुलसीदास ने भगवान के अनेक नाते बताए जिसके अंदर अलग अलग नातों के स्वीकार करने के लिए भी बताया। तुलसीदास जी कहते हैं भगवान एक निश्चित नाता आप मेरे साथ बनाइए ताकि मुझे हमेशा आपकी भक्ति की गहराई मिले। भगवान से एक निश्चित संबोधन में पुकार करने की सरलता हो, और इसलिए यहाँ पर अपनत्व बढ़ाने के लिए यहाँ पर भगवान से बोला है कि आप मेरे से कोई एक रिलेशन बना के रखिए ताकि हमारा नाता एक निश्चित बन जाए। ठीक है, इसके बाद है तू दयालु तो मैं दिन हो नामक पद के द्वारा भक्त कवि तुलसीदास जी ने भगवान श्री राम की महत्ता के बारे में क्या कहा है। तो कहते हैं कि दयालु दिन हो पद में तुलसीदास जी भगवान श्री राम को अत्यंत समर्थ एंड भक्तवत्सल कहते हैं। भगवान श्री राम आप बड़े ही दयालु हो और आप महान महान ईश्वर हो।
वे अपने भक्तों को पापों को दूर करने वाले हे ईश्वर आप हो। वे अनाथों के नाथ हो और भक्तों का दुख करने, दूर करने वाले हो। भगवान श्री राम, आप राम, आप मेरे माता, पिता, गुरु, मित्र, हितेशी के अनुभव आप मुझसे हमेशा बनाए रखे। हे भगवान श्री राम, आप वो समर्थ रक्षक हो जिसके द्वारा मेरे जीवन में कोई प्रकार का दुख नहीं आ सकता है। इस तरह से इस पद में तुलसीदास ने अपने आराध्य देव ईश्वर भगवान श्री राम की महिमा का वर्णन किया है। इसके बाद है टू लाइन आंसर। तुलसीदास ने भगवान जी को कौन कौन से गुण के द्वारा नवाजा है? तो लिखा है यहाँ पर कि हे भगवान, आप अत्यंत दयालु हो, दानी हो, पापों को हरता यानी पाप हरता हो, अनाथों के नाथ हो, दुखियों के दुख दूर करने वाले हो, इस तरह से आप मेरे हितैषी हो। क्वेश्चन नंबर टू, भगवान से तुलसीदास ने कौन कौन से नाते रखे हैं? तो लिखे यहाँ पर कि अलग अलग नाते रखे हैं कि आप दयालु हो तो दया पात्र दाता हो, और भिक्षुक पतित पावन यानी पापों को दूर करने वाले, अनाथों के नाथ हो तो मेरे साथ वो संबंध बनाओ। इसके अलावा माता पिता गुरु और मित्र का भी संबंध यहाँ पर बताया गया है। इस तरह से तुलसीदास ने भगवान के अनेक नाते यानी रिश्ते बताए हैं। नाउ है वन वर्ड आंसर यानी वन लाइन आंसर। तुलसीदास ने किसके चरण नहीं छोड़ना चाहते? तो भगवान श्री राम के। तुलसीदास के मत में कौन से पतित पावन है, कौन है? तो वो है भगवान श्री राम। क्वेश्चन नंबर थ्री, भगवान अति दिन कैसे लगते हैं? क्योंकि वो उसके अति दान प्रिय लगते हैं, इसलिए मैं गरीब हूं तो आप मुझे दान दोगे। भगवान के हट करने का किसका उद्धार किया? तो भगवान ने हट करके पक्षी, मृग यानी हिरन, व्याध, पाषाण, वृक्ष और यवन का उद्धार किया था। माया के प्रति विवश होकर कौन से कौन कौन सोचते हैं कि माया से विवश होकर देवता, राक्षस, मुनि, नाग, हाथी, मनुष्य, ये सब माया के प्रति विवश होकर हमेशा सोचते हैं। प्रभु दानी है तो कवि क्या है? तो कवि है भिखारी। पाप पुंजहारी किसे कहते हैं? तो जो पापों को नाश करते हैं उसको पाप पुंजहारी भगवान श्री राम को कहते हैं। दयालु और दानी भगवान के सामने तुलसीदास अपने आप को क्या मानते हैं? तो दयालु और दानी भगवान के सामने तुलसीदास जी अपने आप को बहुत ही दीन यानी गरीब और भिखारी मानते हैं। अगर तुलसीदास जी प्रसिद्ध पातकी यानी पापी है तो भगवान श्री राम क्या है? तो कि उसको पापों को नाश करने वाले हैं यानी पापों को दूर करने वाले भगवान श्री राम है। यदि राम ब्रह्म है तो तुलसीदास जी उसके बंधन के साथ, संसार के साथ जुड़े रहने वाले एक सामान्य छोटे से जीव है। ठीक है, इसके अलावा है तुलसीदास जी ने भगवान श्री राम की शरण क्यों चाहते हैं? क्योंकि भगवान श्री राम की चरण ही उसके लिए सर्वश्रेष्ठ है, क्योंकि राम के समान दुखों को दूर करने वाले और कोई हो ही नहीं सकते हैं। तुलसीदास जी भगवान को क्या क्या मानते हैं? तो अलग अलग है, माता पिता गुरु और मित्र।
वास्तव में तुलसीदास क्या चाहते हैं? तो वास्तव में तुलसीदास जी कहते हैं कि मैं हमेशा भगवान श्री राम के चरणों में ही रहना चाहता हूँ। तुलसीदास जी भगवान को कौन सी नाता जोड़ने के लिए तैयार है? कोई भी नाता, कोई भी नाता, बस जिससे मैं भगवान की हमेशा शरणों में बना रहा हूँ। ना बात करेंगे व्याकरण विभाग में पर्यायवाची शब्द यानी मीनिंग्स। सबसे पहले है अधम यानी नीच, दनुज राक्षस, मनुज मनुष्य, पातकी पापी, आरत यानी दुखी, चेरो यानी दास, विधि यानी प्रकार, खग यानी पक्षी, अपोजिट वर्ड यानी विरोधार्थी शब्द, विलोम शब्द, जीवन मृत्यु, विनय उद्दंडता, पापी पुण्यशाली, मानव दानव दानी, भिखारी, कृपा अवकृपा, उद्धार पतन, समान असमान। अब बात करेंगे हम इसके अलग अलग तत्सम शब्द जो कि हमेशा संस्कृत के लिए जाते हैं और हिंदी में इस्तेमाल किए जाते हैं। के ही मतलब किससे, पषाण यानी पाषाण यानी पत्थर, अपना वो यानी अपनापन, हेतु यानी हित, शरण यानी शरण, जवन यानी यवन, कौने यानी किसने। अब बात करेंगे शब्द समूह के बारे में। नंबर वन, पापों के उद्धार करने वाले ईश्वर को कहेंगे पापोद्धारक, जिसकी रक्षा करने वाला कोई नहीं हो, अनाथ, किसी दूसरे स्थान पर अन्यत्र, दुखों को दूर करने वाला आरतहर। अब बात करेंगे भाववाचक संज्ञा। भाववाचक संज्ञा में हमेशा आपको याद रखना है ऐसे शब्द जो फील कर सकते, अनुभूति कर सकते हैं, जैसे घमंड अनुभूति शब्द है, व्यवहार, दुख, दया और पाप। इसके अलावा विशेषण, हमेशा क्वेश्चन करने से विशेषण मिलेगा, जैसे कि तुम बहुत बड़े क्या हो तो कि दयालु हो, दयालु कैसे तो कि बहुत बड़े हो, इसकी विशेषता हुई, ठीक है। इसके अलावा कि आप बड़े क्या हो तो कि पापी हो, पापों को दूर करने वाले हो, तो ये विशेषता हुई। तो यहाँ पर उसके बारे में सारी जानकारी दी गई है। आशा करता हूँ ये कविता यानी कि काव्य आपको अच्छी तरह से समझ में आया होगा, साथ में क्वेश्चन आंसर भी समझ में आया होगा। अगर आपको सही में अच्छा लगे तो दो मित्र तक जरूर पहुंचाएगा। तब तक मुझे आज्ञा दीजिए। आपका दोस्त, आपका मित्र, आपका गुरु Mahendra Joshi. Thank you very much.